आयोध्याव और देश मास्यों ने सेंक्डों वर्सों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने छमा याचना भी करता हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए है आज वो कमी पुरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभु राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभु बिलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभु का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समगर देश्वासी हर्थ से भर गए लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल 14 वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वासियों ने सेंकडों वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने वियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर वेक्त करूँगा भारत की न्याए पालिका का जिसने न्याए की लाज रख ली न्याए के परियाए प्रभुराम का मंदिर भी न्याए बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाओं गाओं में एक सार किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैस्री राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा इविनम्म प्रयास था वहां पर मैंने पुष्प बंदना की वहां मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुस्थान के दोरान मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरन पड़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम मैं रंगनाथ स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम मैं स्री रामनाथ स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष कोड़ी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कण कण से जुड़े हुए है राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुस्त इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशाओं में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग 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 भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंते यश्मिन हिती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस मृतियों में पर्वस्य से लेकर परंपराव में सर्वत्र समाय हुए हर यूग में लोगों ने राम को जीया है हर यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राजिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असीम है और राम आयन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिये देश वाचियों आज इस आइतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारिय और समर्पन की वज़़ से आज हम इस शुबदिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्ठा करके दिखाई है उन अंगिनत नाम भक्तों के उन अंगिनत कारसेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रणी है साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षण तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षण भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनए का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ट अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजी हुई गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्तित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो ये बताती हैं कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए राम लला के इस बन्दिर का निर्मां भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं ये निर्मां किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदीर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूँगा आईए आप महसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम समधान है राम सिर्फ हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं सिर्फ बरतमानी नहीं राम अनंत काल है साधियों आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापक्ता के दर्शन हो रहे है जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में है आज आयोजन का यह उत्सवा रामायन कि उन वैश्विभथ प्रव्परों का भी उत्सव वना है रामलला की यह प्रतिष्ठा वसु धे उखुटमaking के विचार के भी प्रतिष्ठा है कि शाथियों आज अउध्या में केवल स्री राम के विग्रह रूप की प्रान प्रतिष्ठा नहीं उलिए ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्कृति के प्रति अटूट भी स्वास की भी प्रान प्रतिष्ठा है ये साक्षात मानिविय मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्रान प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन्तु सुखेदा यह संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदीर के रूप में साक्षात आकार मेरा है यह मंदीर मात्र एक देव मंदीर नहीं है यह भारत की द्रश्टी का भारत के दर्शन का भारत के दिख दर्शन का मंदीर है यह राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदीर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है, राम भारत का विधान है, राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्टा है, राम भारत का प्रताब है, राम प्रभाव है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यतावी है राम निरंतरतावी है राम विवु है विशद है राम व्यापक है विश्व है विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताव्धियों तक ही नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्राप्य वर्षानी रागवा अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिश्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयो द्यभूमी हम सभी से प्रतेग राम वक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस आउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्र मन से मैसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यहीं इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन यह ऐसे गुण हैं जिनने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता मुझी जी ने क्या का राम प्रांक परस्ता के बाद जरूर सुनेगा जैसरा